आप सभी का स्वागत है सक्सिस की 98 में जो भी कल एक्जाम देने जा रहे हैं वो NTPC में टाइम कैसे मैनेज करें आपने बहुत अच्छा तैयारी किया होगा अपने उपर बिल्कुल भी बिस्वास रखना बिल्कुल मत डरना बहुत सिंपल सा लॉजिक है भाई कोई टेंसन मे यह आपके उपर अगर हाभी हो गया तो एक्जाम खराब जा सकता है तो टाइम को अपने उपर हाभी बिल्कुल मत होने देना 100 कोईसन का आपका पेपर है 90 मिनट का आपके पास टाइम है और आपको यह भी पता है इस 100 कोईसन में 40 कोईसन जी के एंड जनल अवेलेंस बोल स सकते हो करें तर फिर जी सब इसके अंदर आएगा 30 कोईसन आपका मैट का है और 30 कोईसन आपका किसका है तो 30 कोईसन आपका रिजनिंग का है एक बात याद रखिए जितने लोग भी मेरे भाई बेन देख रहे हैं कोई दिकत नहीं है आप सभी को आप एक बात बताओ अपन करते हैं बहुत लोग एक्जाम से पहले अपने आपको जज़ भी किये होंगे टाइम कैसे मैनेज किया जाए इसके उपर भी काम किये होंगे अब वहीं कि जाकर फाइनल गेम खिलना है आपको एक्जाम में याद रखिएगा एक बात बताओ इमंदारी के साथ अगर 40 जीए में जादा से जादा 25 मिनट से जादा नहीं लगना चाहिए बहुत दों बोलेंगे भाई या 15-16 मिनट में भी हो जाएगा मैं फिर भी 25 मिनट का टाइम आपको दे रहा हूँ उसके बाद रिजनिंग वाला जो 30 क्वेस्टिन है न ये 30 क्वेस्टिन को करने के लिए आपको जादा से जादा जो टाइम देना है ये धिमाग में रहना चाहिए आप सबी का ये 30 क्ेस्टिन का करने में आपको टाइम लगेगा 35-40 मिनट का कितना मिनट हो गया 35 और 25 60 मिनट 30 मिनट का टाइम बचा है और आपको और ये भी पता होना चाहिए आप 100 question attempt करने थोड़ी ना जा रहे हैं आप 75-80 number question करने जा रहे हैं तो अगर math में आप 18-20 question भी किये मालो आपने 20 question नहीं किया 20 question को करने में आप 30 मिनट दो ना 30 मिनट दो 30 मिनट और जबकि ये 40 मिनट भी दो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि ये 40 GA question नहीं आप 30-35 करोगे फिर भी यहां से भी आप 5-7 मिनट बचाएंगे लेकिन exam के time पूरा active रहना आप सब भी लोग एक बात याद रखिएगा और अपने उपर pressure को हाबी होने मत देना याद रखना अगर exam देते देते math का 3-4 question अगर hard आ गया तो body को lose नहीं करना है अपने आपको pressure के नीचे दबाना नहीं है आप याद रखना 3-4 question नहीं आया छोड़ देंगे क्या दिक्कत है math में 6-7 question नहीं बना क्या दिक्कत है छोड़ देंगे हमेरे पास 100 question है attempt कितना करना है 75 plus attend करना है छोड़ देंगे न यानि exam में जब बैठोगे तो याद रखना 25 question आप अभी भी छोड़ सकते है 100 में ये आपके पास option है नहीं आएगा छोड़ेंगे अब ये नहीं कि कोई question 1 math का question आया नहीं बना 2 question आया नहीं बना 3 question आया नहीं बना तो तुम टेंसर आ गया प्रेसर के उपर आप दबते चले जा रहे है याद रखना बिलकुल नहीं 25 question छोड़ सकते है 75 तक पहुचना है तो बहुत सांती दिमाग से बिलकुल perfect बिलकुल comfort जो उनमें जाकर exam देना है क्योंकि याद रखना जो ये बड़ा वाला पी है ना प्रेसर सिर्फ आपको डुबाने आएगा exam के दिन याद रखना और इसका क्या बात कर रहे है भई या बिलकुल perfect बोल रहा हूँ ये बस आपको डुबाने आएगा exam के दिन exam अगर आपका खराब भी चला गया ना इस प्रेसर के वज़र से देखना exam खत्म होने के बाद ये प्रेसर जो है ना छूमंतर गायब हो जाएगा exam देने के बाद अपने आपको बहुत हलका महसूस करोगे लेकिन आप बहुत कुछ गवाद होगे इस प्रेसर के अगर ये प्रेसर आपके उपर हावी हो गया ना याद रखना प्रेसर का जो काम है ना आपको नीचे लेकर जाएगा अगर आप exam से पहले सोच रहे बहुत अच्छा exam देंगे प्लानिंग के तहट देंगे exam में एका question अगर हाड आया सब डुबोदोंगे एक ही मौक है सब डुबोदोंगे तो याद रखना आप सभी जितने लोग भी हैं प्रेसर को बिल्कुल हावी नहीं होने देना है प्रेसर हम लोगों को सिफ बरबात करने आ रहा है अगर exam से पहले सोच रहे है मैं अपना 80% effort लगाऊंगा और जहाँ प्रेसर आपके उपर हावी हुआ time का बिस्वास मानना ये बिल्कुल आपका 80% जो effort देने वाले थे न वो 60% पर आ जाएगा यानि 20% जो हमारा effort तब वो कौन खा गया ये pressure खा गया tension खा गया exam के time इसलिए मैं बार बार बता रहा हूँ exam के time अगर 3-4 question नहीं भी बनता है 10 बार question नहीं भी बनता है फिर भी कोई दिक्कत नहीं है मेरे पास option है कि मैं 25 question छोड़ सकता हूँ math है reasoning है और आपका GS और GA वाला है इसमें आप target रखना 18 से 19 question करना है यानि math में 10 question छोड़ भी सकते हैं मैं कमजोर बच्चे के लिए बता रहा हूँ क्योंकि बहुत लोगों को math ही tough लगता है reasoning में 30 question है reasoning सब के लिए आसान है reasoning का paper आसान आएगा भी अगर आपने अच्छे से पढ़ा है topic को clear किया है तो क्योंकि एक कमजोर बच्चा भी बोलता है reasoning वाला section ही हमको असान लगता है तो आप 26 से 26 नंबर यहां से आप पिल्कुल score कर सकते हैं GA में जो मैंने आपको notes दिया है कर सारा video दिया हूँ मैं free में download कर ले ना इस video के नीचे link भी दे दिया हूँ GS में भाई याद रखना मेरे जितने भी भाई बैन है इसमें अगर 30 नंबर भी उठ गया न तो 30, 26, 56, 18 जोड़ोगे 70 पार चला जाता है अगर shift असान हुआ तो यह नंबर और बढ़ेगा तो अपने उपर pressure को बिल्कुल हावी होने मत देना दिमाग में एक ही चीज होना चाहिए 100 questions है 20-22 questions हम ठोड़ सकते है लेकिन exam बिल्कुल perfect देंगे ताकि pressure अपने उपर हावी ना हो time manage करना आपको बता दिये हैं 20-20 मिनट भी अगर GS section में दोगे sufficient है reasoning में 30 देना 50 हो गया या फिर math में 40-20 questions करना है पूरा एक time management अपने उपर लेकर जाना और उमीद करतें exam से पहले mok बहुत लोगों ने दिया होगा क्योंकि मैं बहुत बार समझाया हूँ mok बहुत important role play करता है exam से पहले आपको पता होगा exam से पहले mok देने के बाद कि मेरा capacity कहा है मैं कहां परटकता हूँ मुझे कहां काम करना है इसलिए मैं बराबर बोलता हूँ exam से पहले mok देना ताकि आपको benefit हो पाए आप पता लगा पाओ आप कितने पानी में हो कितने पानी में नहीं है सभी कोई mok देता है ठीक है चलिए best of luck best of luck everyone good luck बहुत अच्छे से एक्जाम देना ताकि हर student के मम्मी पापा अंकल अंटी का सपना जो है न इस बार कम से कम पूरा हो जाए best of luck मेरे भाई बैन